तो चलो इस क्वेश्चन से देखते हैं। ये सड़सठवीं Bpsc के एग्ज़ाम में आया हुआ था, बेयर नेसेसिटीज इंडेक्स। जिन लोगों ने एग्ज़ाम दिया है उनको पता होगा कि ये क्वेश्चन किस तरह का आया था, एग्जामिनेशन हॉल में उनको किस तरह का एग्जाम ये क्वेश्चन लग रहा था। ये काफ़ी टफ क्वेश्चन है। ओके, ना तो मैं पेपर एनालिसिस करने आया हूँ आज एक महीने बाद, ना तो मैं आपको आंसर इसका बताने आया हूँ। मैं बस आपको कुछ क्वेश्चंस दिखाना चाहता हूँ जो बाकी यूट्यूब पर किसी ने भी नहीं दिखाए। सारे मास्टरों ने अपना पीठ थपथपा लिया कि ये मेरे स्ट्रेस सीरीज़ से आया, मेरे पेपर से आया, मेरे कोचिंग से पढ़ाया हुआ आया। ये किसी ने नहीं बताया कि जो क्वेश्चन नहीं आए हैं, जो क्वेश्चन लोगों को टफ लग रहे थे या फंस रहे थे जिसमें लोग, वो कहाँ से आया और क्यों ऐसा पैटर्न बदल गया है Bpsc का। एक तो बेयर नेसेसिटी इंडेक्स है, मैं आपको बता दूं, ये इकोनॉमिक सर्वे, भारत सरकार का जो इकोनॉमिक सर्वे आता है, बिहार का नहीं, केंद्र सरकार का जो इकोनॉमिक सर्वे आता है 2019-2020, इससे लिया गया है इसको, बेयर नेसेसिटी इंडेक्स को। ओके, थाली इकोनॉमिक्स, किसकी बात कर रहा हूँ मैं, थाली इकोनॉमिक। ओके, इसमें क्या होता है थाली इकोनॉमिक्स में कि जो कॉमन पर्सन है कोई भी, है ना, तो उसकी थाली पर हमारे देश की जो नीतियाँ होती हैं, सरकार की नीतियाँ होती हैं, वो कैसे असर डालती हैं, उसी से संबंधित है ये बेयर नेसेसिटीज इंडेक्स। समझ रहे हो ना? ये क्वेश्चन ना बहुत ही टफ क्वेश्चन था। अगर यूपीएससी 2022 में इसको पूछ लेती तो भी कोई हर्ज नहीं था, इस स्तर का क्वेश्चन था ये। मैं बस आपको बताऊंगा कि ये उद्देश्य क्या है मेरा इस वीडियो को बनाने का। जो लोग फैमिलियर हैं इस चैनल से, जो रेगुलर देखते हैं इस चैनल को, वो मुझे जानते होंगे, तो आप सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आप नए हैं चैनल पर, तो अंत तक आपको बहुत कुछ अंदाज़ा होगा। बारहवां क्वेश्चन देख लिया, उसके बाद से चलते हैं सब, सबसे पहले नंबर क्वेश्चन पर। पहला क्वेश्चन है, नहीं पूछा था आज तक कभी ये क्वेश्चन कहीं से भी नहीं पूछा था। मैं बताता हूँ आपको, एग्जामिनेशन हॉल में जो लोग बैठे होंगे वो समझ पा रहे होंगे कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। कौन सी संसदीय समिति कार्यपालिका को नियम विनियम बनाने के लिए प्रत्यायोजित शक्ति से संबंधित है? कार्यपालिका के नियम विनियम की संसदीय समिति उठा कर पूछा है। संसद की जो मुख्य समितियां होती हैं, प्राकलन या लोक लेखा समिति या जो सार्वजनिक उपक्रम समिति है, इन सब समितियों से नहीं पूछा है, या इकोनॉमी की समिति है, देश की रक्षा संबंधित समिति है, अलग अलग, इन सब से नहीं पूछा है उसने। ओके, इसका जो आंसर है ना, बहुत अलग अलग बता रहे हैं, सारे इंस्टीट्यूट वाले लगभग में अलग बता रहे हैं, कुछ लोग डी बता रहे हैं, अब मैक्सिमम लोग डी पर ही जा रहे हैं। और जो मैंने वो वो दिखाया आपको, बेयर नेसेसिटी इंडेक्स जो दिखाया, इसका भी आंसर ई बता रहे हैं, क्योंकि इसमें सारे सही थे, बोल रहे हैं कि सारे ही सही हैं। ओके, अगला क्वेश्चन मैं दिखाता हूँ। कुछ कुछ क्वेश्चन बस मैं दिखाना चाह रहा हूँ कि पता चले कि हाँ भाई किस लेवल पे जा रहा है। सड़सठवीं Bpsc जो कैंसिल हुआ है, अगर कैंसिल नहीं होता, ईमानदारी पूर्वक एग्ज़ाम होता, तो जिनके भी 90 प्लस में आ रहे थे ना, समझ जाना आपकी बहुत अच्छी स्थिति है। नब्बे प्लस जिनके भी नंबर आ रहे हैं, अगर झूठ नहीं बोल रहे हो तो पेपर कैंसिल होने के बाद हर आदमी के 120 नंबर ही आ रहे हैं। जो भी जो भी बोलता है बोलता है मेरे तो 120 आ रहे थे, पेपर कैंसिल हो गया, नहीं तो पहले रैंक पर तो मैं ही रहता, है ना। तो अब अगले क्वेश्चन दिखाता हूँ। Bpsc को उठा के देखना, अनुच्छेद एट रैंडम कभी नहीं पूछता है जल्दी Bpsc. किससे किससे पूछता था? पंचायती राज से, मूल अधिकार, डीपीएस का अनुच्छेद पूछ लेता था, या राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, सुप्रीम कोर्ट, इनसे संबंधित अनुच्छेद पूछ लेता था। इस बार कौन सा पूछा उसने? एट रैंडम उठा के अनुच्छेद 300 पूछ लिया। ये क्वेश्चन एग्जामिनेशन हॉल में लोगों को दिक्कतें आई हैं। वैसे एलिमिनेशन से कर सकते थे, महान्यायवादी हटा दो, सरकारी ठेके से संबंधित कोई ऐसा अनुच्छेद नहीं है, तो ये मार रहे थे काफ़ी लोग। यही आंसर है इसका करेक्ट। अगला क्वेश्चन मैं कुछ दिखाता हूँ आपको। ओके, कुछ कुछ ईजी थे, ईजी लेके लोग, जैसे इसका साइंस का सेक्शन जो था और हिस्ट्री, ये दोनों तो प्रीवियस ईयर से चेप दिया था पूरे के पूरे Bpsc ने। मैं एनालिसिस नहीं कर रहा हूँ, मैं आपको एक व्यू दे रहा हूँ कि आगे जो आने वाला है तीन महीनों बाद एग्जाम का बोला है बीबीसी के इंटरव्यू में Bpsc के सचिव ने। तो अगर तीन महीने बाद बोला है तो जो लोग Bpsc के बाद एक महीने से पढ़ाई छोड़ के बैठे हैं उनके लिए संकट खड़ा होने वाला है। मैं आपको बस ये बता रहा हूँ। पांचवा क्वेश्चन पे चलते हैं। एस आनंद उन्नीस सौ नब्बे के दशक में क्या थे? कौन पढ़ के जाता है ऐसे कि कौन सा व्यक्ति उन्नीस सौ नब्बे के दशक में क्या था क्या नहीं था, कौन सा फेमस, अब क्या पता अगली बार पूछ ले कि उन्नीस सौ सत्तर के दशक में ये व्यक्ति क्या था, हमें क्या पता भाई, हम सारे दशक के सारे सी जी आई वगैरह सब रट के जाएंगे क्या, है ना। मैं ये दिखा रहा हूँ कि क्वेश्चन का लेवल ऊपर गया है। अगर आप सड़सठवीं Bpsc का एग्ज़ाम वाकई जेन्युइन तरीके से पढ़ के दिया होगा, कुछ लोग होते हैं नॉन सीरियस, जो इस चैनल पे मैक्सिमम लोग हैं जो सीरियस हैं, पढ़ते हैं काफ़ी, मैंने देखा है, तो उनको पता होगा कि ये क्वेश्चन किस तरह का है। एट रैंडम लोग नहीं पढ़ते हैं जनरली। सीजीआई के नाम सारे कौन रट के जाता है? ये भारत के मुख्य न्यायाधीश थे, कब से कब तक थे? उन्नीस सौ अंठानवे से दो हज़ार ईस्वी तक थे। तो लोग राष्ट्रपति के नाम पढ़ के जाते थे, उपराष्ट्रपति के नाम, प्रधानमंत्री देख के जाते थे, राज्य के मुख्यमंत्री, राज्यपाल, ये सब रट के भी जाते थे। ऐसे सीजीआई नहीं रट के लोग जाते हैं, समझ रहे हो ना। चलो अगला क्वेश्चन मैं दिखाता हूँ उसके बाद। बड़ा ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है वो। जैसे कुछ लोगों को तो इस क्वेश्चन में भी दिक्कत आ रही थी, दिक्कत आनी भी चाहिए थी। ग्यारहवीं अनुसूची पूछा है इसमें, ग्यारहवीं अनुसूची पूछा है, एलेवेंथ शेड्यूल जो है पंचायत से संबंधित वो पूछा है आपसे। देखो बिहार के पंचायती राज के विषय अलग दिए हुए हैं और ग्यारहवीं अनुसूची जो है एलेवेंथ शेड्यूल उसमें विषय अलग है, है ना। इस क्वेश्चन में भी कई सारे लोगों को दिक्कत आई है। और ये क्वेश्चन जो था ये अलग लेवल का क्वेश्चन था। आर्टिकल 113 कई बार पूछा जाता है, जो वार्षिक वित्तीय विवरण होता है, जिसको बजट भी कहा जाता है, और तो वो तो कई सारे लोग पढ़ के जाते हैं, लेकिन उसमें कितनी मांगे पेश की गई है अनुदान की, वो जल्दी लोग नहीं पढ़ के जाते हैं, है ना। और ये काफ़ी टफ क्वेश्चन होता है, कहीं भी प्रीवियस ईयर में भी इस तरह के क्वेश्चंस नहीं देखने को मुझे मिले हैं। इसके एक सौ चार थे, एक सौ चार था आंसर इसका।
उसके बाद से दिखाता हूँ मैं राष्ट्रीय विस्तार सेवा, ये प्रीवियस ईयर में महाराष्ट्र PCS का एक बार पूछा हुआ ये क्वेश्चन, इसका है आंसर उन्नीस सौ तिरपन। ये भी अ, अ, अलग तरह का क्वेश्चन था, आज तक नहीं आया था। होता क्या था जनरली Bpsc के लोग आ, लेते हैं कि चलो प्रीवियस ईयर पढ़ के जाओ पास हो जाओगे, नहीं होता ऐसा। इस बार साइंस और हिस्ट्री छोड़ के, जिसको टोटल मिला करीब पैंसठ क्वेश्चन थे, उसके अलावा प्रीवियस ईयर से कहीं भी नहीं पूछा है। पूछा भी है तो अलग तरह से पूछा है, जैसे करंट अफेयर जो इस साल का है। एक चीज़ मैं बताता हूँ, काफ़ी सारे लोगों ने शायद गौर किया होगा कि नहीं, एक भी करंट अफेयर इस बार 2022 ईस्वी से नहीं पूछा उसने। जब कब एग्जाम हुआ है, आठ मई को एग्जाम हुआ है, मतलब पिछले पाँच महीनों में से एक करंट अफेयर नहीं आया था इस बार के पेपर में, 2022 के पेपर में। ये तक नहीं आया था फॉरेस्ट रिपोर्ट। समझ रहे हो मैं क्या कह रहा हूँ? इसका मतलब है कि ये जो पेपर बना था ये दिसंबर के एग्ज़ाम के हिसाब से बना लिया था इन्होंने। जो सत्ताईस दिसंबर को एग्ज़ाम होने वाला था या जनवरी में जो पेपर होने वाला था उसके हिसाब से इन्होंने पेपर डिजाइन करके पेपर तैयार कर लिया था। पेपर तब से बना के रखा हुआ था, जो कि नहीं रखा जाता इतना दिन तक पेपर, पेपर लीक होने का डर रहता है, है ना। लेकिन तब से रखा हुआ था पेपर, और इसीलिए इस साल का एक भी करंट अफेयर नहीं आया। लोगों को करंट अफेयर में भी दिक्कतें आई हैं, क्योंकि पिछले साल के सारे करंट अफेयर पूछे। दो हज़ार उन्नीस का एच डी आई पूछा है, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स जो होता है दो हज़ार उन्नीस का पूछा हुआ है, समझ रहे हो ना। दो हज़ार उन्नीस का मतलब है कि मतलब तीन साल पहले का, दो हज़ार बीस का भी नहीं पूछा, इक्कीस का भी नहीं पूछा, दो हज़ार उन्नीस का पूछा, बाईस में एग्जाम और एच डी आई का वो भी नंबर पूछा, समझ रहे हो ना। मैं दिखाऊंगा आगे वो भी क्वेश्चन। उसके बाद से चलते विभाजन प्रणाली, बहुत सारे लोग इसका आंसर ई भी बता रहे हैं, कुछ लोग डी भी बता रहे हैं, अखिल भारतीय सेवा, केंद्रीय सेवा में भारतीय प्रशासन में विभाजन प्रणाली। तो जब अगर क्वेश्चन ढंग से पढ़ता है तो कोई प्रशासन में लिखा हुआ है यहाँ पर, है ना, ये सबसे आंसर बन रहा था। इसका प्रशासन का मतलब, इसका मतलब डी होना चाहिए था आंसर। लेकिन इस पर भी कई सारे लोग अलग-अलग आंसर बता रहे हैं। मैं ये आपको बता रहा हूँ कि आप जब एग्जामिनेशन हॉल में इसको करके निकलोगे बाहर, तो आप इस चीज़ का श्योरिटी नहीं होगे कि ये आपका सौ परसेंट करेक्ट है। समझ रहे हो ना मैं क्या कह रहा हूँ? यानी कि संभावनाएं कम हो जाती है कि नहीं मैंने जो क्वेश्चन किया है वो सही है या गलत है कि। अब अगले क्वेश्चन को एक दिखाता हूँ। ये क्वेश्चन तो ईजी था, ये क्वेश्चन इसमें क्या था, ये जो है उन्नीस सौ पचास नहीं उन्नीस सौ इक्यावन होगा, तो चौथा तो पहले ही काट दो, दो तीन आंसर हो गया, समझ लो। ये हमने बेयर नेसेसिटी इंडेक्स कर लिया। अब यहाँ पर एक क्वेश्चन है, दो हज़ार उन्नीस में एच डी आई का मान पूछा है, तुम दो हज़ार बीस के रट के जाओगे, दो हज़ार इक्कीस के रट के जाओगे, चलो दो हज़ार बाईस का भी रट लोगे, लेकिन वो पूछेगा दो हज़ार उन्नीस का। Bpsc अपना स्तर ऊपर उठा रही है, समझ रहे हो ना? मेंस भी कुछ दिनों बाद टफ में होना शुरू हो जाएगा। तो इसका आंसर था five seven four, zero point five seven four. एक अंदाज़ा लगा के कि बिहार का कम रहता है हमेशा, तो zero point five seven four में करके मार देते तो सही हो जाता। इसका तो बाईस हज़ार पाँच सौ ग्यारह करोड़ था। आंसर बताने में नहीं आया हूँ, मैं बस आपको कुछ कुछ क्वेश्चंस दिखाता हूँ। जैसे ये क्वेश्चन है, पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष एन के सिंह। जो भी देख रहे हैं वीडियो में से निन्यानवे पॉइंट नाइन नाइन परसेंट लोगों को पता होगा ये चीज़ सही है कि एन के सिंह एन पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष हैं। रटते जाओ, सोते हुए भी एन के सिंह बोलो, जगते हुए भी एन के सिंह बोलो, बस एन के सिंह बोलते रहना। उसने ये पूछा ही नहीं, उसने वित्त आयोग का सदस्य भी नहीं पूछा। उसने पूछा कि ये बताओ इनमें से वित्त आयोग के सदस्य कौन नहीं है, है ना, समझ रहे हो ना। तो ये जो संदीप मुंडे जी है ना, मुंडले, संदीप मुंडले जी जो संदीप्तो मुंडले, सॉरी संदीप्तो मुंडले जी जो हैं, ये चौदहवें फोर्टीन्थ फाइनेंस कमीशन के सदस्य रहे थे। Y V Reddy, Y V Reddy commission जो था उसके सदस्य थे ये चौदहवें के। उनका नाम पूछ लिया है अभी, चौदहवें के बने हुए पाँच साल से ज़्यादा हो गए, समझ रहे हो ना। तो उनके अध्यक्ष, उनके सदस्य का नाम, और ये एशिया डेवलपमेंट बैंक जो है ए डी बी, उसके मेंबर भी रहे हैं संदीप मुंडले जी। इनके बारे में पूछ लिया। इस तरह के क्वेश्चन नहीं पूछता और नहीं कर सकते थे लोग इसको, मैक्सिमम लोग नहीं कर सकते थे, समझ रहे हो ना। तो आपके पास जब इस तरह के क्वेश्चन जो जीके पर लोग आधारित होके जाते हैं या polity पर आधारित होके जाते हैं, अगर उनमें आपके पास चॉइस कम हो जाता है, तो अगर आप सौ, एक सौ दस का टारगेट लेके जाते हो तो आपके पास क्वेश्चन का चॉइस कम हो जाता है, है ना। यानी कि अब आपके पास बहुत कम क्वेश्चन बने जिनमें आप श्योरिटी से कह सकते हो कि हाँ ये मेरा सही ही होगा। तो इस तरह के एनालिसिस के लिए मैं इसको लेके आया। मैं जनरली नहीं बनाता हूँ पढ़ाई से रिलेटेड, अनरिलेटेड वीडियो जो पढ़ाई से संबंधित ना हो। अगर आप इस चैनल पे होगे तो आपको पता होगा कि किस तरह के वीडियो बनाता हूँ। कंटेंट अच्छा होता है हमारे चैनल का, आप जाके देख सकते हो। दिसंबर दो हज़ार इक्कीस के दस दिसंबर से मैंने बनाना शुरू किया था वीडियो, और अप्रैल, अप्रैल में चार महीने करीब में, अप्रैल दस तारीख तक मैं पहला वीडियो मैंने दिसंबर दस को डाला था, और दस अप्रैल को चैनल मोनेटाइज हो गया था मेरा चार महीने में ही। तो कंटेंट के बदौलत ही हुआ था, कंटेंट ही अच्छे प्रोवाइड कराते हैं हम। ओके, तो आप सब्सक्राइब कर लेना चैनल को जो भी हो। उसके बाद से देखो केंद्रीय बजट, केंद्रीय बजट, केंद्रीय आर्थिक सर्वेक्षण, केंद्र सरकार की योजनाएं, इन सबसे करंट अफेयर में इस बार बहुत सारे क्वेश्चंस पूछा है। बिहार बजट से तो एक या दो क्वेश्चन टकराए हैं डेटा पर आधारित, बाकी सेंट्रल सरकार के दो हज़ार उन्नीस के आर्थिक सर्वेक्षण, दो हज़ार बीस इक्कीस का बजट, इक्कीस बाईस का बजट, इन सबसे क्वेश्चंस पूछा है। जैसे ये जो क्वेश्चन है कि एफडीआई की सीमा कितना बढ़ा दिया गया है, ये चौहत्तर परसेंट के आसपास बढ़ाया गया है बीमा सेक्टर में।
इसके बारे में क्वेश्चन पूछ लिया है इस बार। ये केंद्र सरकार का बजट है, ये देखो केंद्रीय बजट, पंद्रहवें वित्त आयोग, केंद्रीय बजट। बिहार का बजट शायद ही कहीं टकरा जाता है, है ना। जैसे ये क्वेश्चन है कि आर्थिक विकास का सबसे अच्छा सूचकांक किसके द्वारा प्रदर्शित किया है, तो आर्थिक विकास की बात कर रहा है, डेवलपमेंट की बात कर रहा है, आर्थिक समृद्धि की बात नहीं कर रहा है। तो बहुत सारे लोग इसका बता रहे हैं कि प्रति व्यक्ति मासिक आय, वास्तविक आय में वृद्धि या मौजूदा राष्ट्रीय कीमतों पर आय में वृद्धि, बचत अनुपात में वृद्धि, भुगतान शेष की स्थिति में वृद्धि, है ना। क्यों? क्योंकि ये डायरेक्ट फैक्चुअल क्वेश्चन नहीं है, जो हम फैक्ट पढ़ के जाते हैं ना उस पर आधारित क्वेश्चन नहीं है। आपको इकोनॉमी की समझ होगी तभी आप इस क्वेश्चन को हिला सकते हो। जो लोग यूपीएससी की तैयारी करते हैं, जो कोर यूपीएससी की तैयारी करते हैं, उनके लिए पेपर अच्छा था ये। बाकी जो कोर बीपीएससी और यूपीपीसीएस स्टेट पीसीएस की तैयारी करते हैं उनके लिए पेपर अच्छा नहीं आया था इस बार, है ना। ओके, और मैं कुछ क्वेश्चंस दिखाता हूँ आपको। और सकल राजकोषीय घाटा पूछ लिया था सीधा सीधा, केंद्र सरकार के बजट का सकल राजकोषीय घाटा। हम क्या पढ़ के जाते हैं? हम पढ़ के जाते हैं कि बिहार सरकार का जो बजट आया है इस बार, या इकोनॉमिक सर्वे बिहार सरकार का जो आया है, उसमें बिहार सरकार को घाटा कितने परसेंट का हुआ, हम वो रट के जाते हैं। इसने केंद्र सरकार का घाटा पूछ लिया, सिक्स पॉइंट एट परसेंट इसका आंसर था, सिक्स पॉइंट एट परसेंट। लेकिन हम ये नहीं रट के जाते हैं, समझ रहे हो ना मैं क्या कह रहा हूँ। हम लोग एग्जाम से पहले Bihar budget, Bihar economic survey बैठ के रट रहे होते हैं, पूछा इस बार केंद्र सरकार का है, पेपर अच्छा आया हुआ था। और मैं कुछ क्वेश्चंस आपको दिखाता हूँ जिससे फैक्ट क्लियर हो जाए। देखो केंद्र सरकार का योजना, केंद्र सरकार की योजना पूछा ना, ये तो समिति वाला इजी था, एक दो काट के आप पूरा कर सकते थे। राष्ट्रीय विकास परिषद का हिस्सा कौन नहीं होता है? बीपीएससी का क्वेश्चन जरा उठाओ प्रीवियस ईयर का, यूपीपीसीएस का ही उठा लो, यूपीएससी का ही उठा लो, दिखाओ मुझे कहाँ इस तरह के ऑप्शन वाले क्वेश्चन आते हैं, कहीं भी नहीं आता है। जैसे ये क्वेश्चन पूछा, ये तो अच्छा क्वेश्चन था, इस तरह क्वेश्चन पूछे भी जाते हैं, कई सारे बीपीएससी में पूछे गए हैं। इस तरह के क्वेश्चंस आपके गलत नहीं होने चाहिए। इस बार का जो भी, जिसको भी अच्छा पेपर करना था उनका था कि छब्बीस नंबर से लेकर और चालीस तक जो आपका हिस्ट्री दिया हुआ है, कल में सोलह सत्रह क्वेश्चन यहाँ पर है। उसके बाद फिर से हिस्ट्री दिया हुआ है आपका आगे एक सौ ग्यारह से एक सौ तीस नंबर तक, सेक्शन सी है, ये सी सेट है जो लीक हुआ था पेपर। सी सेट मैं भी एग्जाम देने गया था, मेरे पास भी आया था। तो आपके पास हिस्ट्री में इस बार एक भी क्वेश्चन नहीं गलत होना चाहिए था, क्योंकि सारे प्रीवियस ईयर से हैं और सारे हमने इस चैनल पर किए हुए हैं। अगर आप जाके देखोगे तो आपको मिल जाएगा एक एक क्वेश्चन। इसका मैं वीडियो बना के डाल सकता हूँ कि हाँ ये आए हुए हैं, प्रीवियस ईयर से आए थे तो मेरे क्वेश्चन थोड़ी ना, वो तो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है, मैंने करवाए थे तो आए हैं उससे। ये सारे क्वेश्चंस आए हैं, प्रीवियस ईयर है सारे। ये मैथ्स छोड़ देते हैं, इक्यावन नंबर पे चलते हैं। साइंस के क्वेश्चंस हैं, इक्यावन से लेकर अस्सी तक साइंस के क्वेश्चन था।
तीस क्वेश्चन, इकतीस क्वेश्चन करीब साइंस से आए हुए थे। ये भी आपके गलत नहीं होने चाहिए थे क्योंकि ये सौ परसेंट क्वेश्चन, देखो मैं क्या बताता हूँ पास होने का कहाँ पर गलती होती है। जो क्वेश्चन इजी है और जो क्वेश्चन टफ है, टफ क्वेश्चन बहुत लोग गलती करते हैं, कोई बात नहीं, चल जाएगा, हमारी गलती होगी चल जाएगा। जो क्वेश्चंस इजी हैं, है ना, जैसे साइंस का सेक्शन जो था और साइंस और हिस्ट्री का जो सेक्शन था इस बार, इन दोनों को मिला के करीब में साठ से सत्तर के करीब में क्वेश्चन थे, साठ सत्तर करीब में क्वेश्चन, साठ पैंसठ पैंसठ के आसपास क्वेश्चन थे। इस पैंसठ में से अगर आपने दो भी गलती कर दिया, चार भी गलती कर दिया, आप पहले ही नीचे आ गए, क्योंकि इस सेक्शन में लोग गलत नहीं करेंगे। समझ रहे हो ना मैं क्या कह रहा हूँ? ईजी क्वेश्चन जो होते हैं उनको गलत मत करना, क्योंकि वो सबके सही होते हैं। टफ क्वेश्चन जो थे, जो मैंने ऊपर कुछ दिखाए हैं और मैं आगे आपको दिखाऊंगा, बेयर नेसेसिटी इंडेक्स वगैरह वगैरह, वो आप गलत भी कर दोगे तो वो चल जाएगा कि क्योंकि वो सबके सही नहीं होते हैं, है ना। तो इस तरह के जो साइंस के इस बार क्वेश्चन थे या हिस्ट्री के थे, उसको गलत मत करना। अगर गलत हुआ है तो आपको और ज़्यादा पढ़ना पड़ेगा, आपको ज़्यादा पढ़ना पड़ेगा, आप ज़्यादा क्वेश्चन प्रैक्टिस करके जाओगे तभी होगा। ओके, चलो और कुछ क्वेश्चंस देखते हैं। राजकोषीय घाटा मैंने दिखा दिया। आ, एक देखते हैं हम नीचे जाके, ये सब साइंस के हैं, इनमें से एक भी क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए था, क्योंकि सारे इजी क्वेश्चन आए हुए थे, सब इजी क्वेश्चन प्रीवियस ईयर, घटना चक्र प्रीवियस ईयर के जो थे सारे। ओके, अब जैसे ये सब क्वेश्चंस हैं, ये करंट अफेयर दो हज़ार बीस का, इक्कीस का है, इक्कीस का है सारा करंट अफेयर। ये टी एस मूर्ति जो बहुत ज़्यादा चर्चा में थे, हमारे अस्थायी प्रतिनिधि कौन है यूएन में, तो यही है, इससे पूछा है ना। ये क्वेश्चन जैसे किसी ने गलत किया होगा तो समझ लो कितना बड़ा पाप किया होगा, वैसे किसी ने गलत नहीं किया होगा कि बिहार के किस जिले में पुरुषों से ज़्यादा महिलाएं हैं, ये सब आपको रटी होनी चाहिए। स्पुतनिक वी ये कहाँ का है, ये पता होना चाहिए। ये अगर आपने गलत किया है तो आप बहुत बड़ा पाप करके आए हो। हाँ, ये क्वेश्चन जो था ये कब बना था, ये बाइडेन राष्ट्रपति तो 2021 के जनवरी में बना था। अब बताओ, सबको पता होगा कि अब बाइडेन अमेरिका का राष्ट्रपति है। नंबर को कोई नहीं जल्दी पढ़ता। अब जब होता है, जब मान लो अगर अप्रैल मई में पिछले साल या अक्टूबर में भी पिछले साल Bpsc का एग्ज़ाम हो जाता तो लोग एक बार पढ़ को जा सकते थे, लेकिन डेढ़ साल बाद एग्ज़ाम हो रहा है तो लोग इसको छोड़ के जाते कि यार डेढ़ साल पहले करंट अफेयर नहीं पूछेगा, अपना इस बार का दायरा बढ़ा लेना। सिक्सटी सेवेंथ जो re examination होगा उसका दायरा बढ़ा लेना करंट अफेयर का, कम से कम डेढ़ साल का ज़रूर पढ़ के जाना, समझ रहे हो ना। और जो केंद्र सरकार की योजनाएं हैं, केंद्र सरकार का बजट है, Bpsc के लिए बजट बिहार का जितना पढ़ना उतना केंद्र सरकार का भी बजट और इकोनॉमिक सर्वे एक साल दो साल का पढ़ के जाना, दो से तीन क्वेश्चन टकराए हैं, समझ रहे हो ना। उसके बाद जैसे रश्मि कुमारी है, ये भी पिछले साल है, करंट अफेयर है। बिहार विधान परिषद की पहली बैठक किस वर्ष बुलाई गई थी, ये क्वेश्चन हिस्ट्री से आया हुआ है डायरेक्ट, समझ रहे हो ना। उसके बाद से एक क्वेश्चन था कि एस्कर और ड्रमलिन, एस्कर और ड्रमलिन पर पूछा था। देखो ये सब क्वेश्चन किस तरह का आए हुए हैं। विकास उप मिशन के अंतर्गत कितने विभाग शामिल हैं, डायरेक्ट विभाग का नाम पूछ लिया है।
एक क्वेश्चन मैं दिखाता हूँ, कोविशील्ड वाला, ये भी क्वेश्चन अच्छा था। चलो उस पर चलते हैं अंतिम वाले क्वेश्चन पर, जिसमें कुछ कुछ पूछा था चिड़िया वगैरह सबका। चिड़िया के बारे में पूछा था, कई सारे लोग इसमें कन्फ्यूजन हुआ। वैसे मेन था कि लौह अयस्क खनन ही है, और कुछ लोग यहाँ पर बांध और पक्षी अभ्यारण्य की भी बात कर रहे थे। अब बीपीएससी ने आंसर नहीं निकाला, नहीं तो पता चल जाता। वैसे मेन है लौह अयस्क के लिए ही प्रसिद्ध है ये। ओके, हिमालय नदियाँ, ये यूपीपीएससी का है क्वेश्चन, यूपीएससी का है पहले, फिर यूपीपीएससी में इसको पूछा, इसीलिए मैं वेट कर रहा था कि अच्छे से देख के करेंगे। जब मेरा एग्जाम था पाँच तारीख को यूपीएससी का, इसलिए मैं नहीं ला रहा था ये सब वीडियो नहीं, अब तो आएगा, मेरे वीडियो ही आएंगे अभी। तो ये यूपीएससी क्वेश्चन है और इसने पूछ लिया। जो लोग यूपीएससी की तैयारी करते हैं उनके लिए बहुत ही ईजी क्वेश्चन था ये। और स्टेट पीसीएस के जो कोर बच्चे हैं, जो नहीं उनसे दिक्कत होती है उनको कितनी बार इस तरह क्वेश्चन करने में स्टेट पीसीएस में। और हिमालयी नदियाँ और दक्षिण की नदियाँ दोनों कंपैरिजन पूछा है, कम से कम पाँच बार पूछ चुका है प्रीवियस ईयर में। ओके, चलो और मैं दिखाता हूँ। जैसे ये क्वेश्चन था इल्मेनाइट वाला, ये शायद जो बीपीएससी से पहले एक एग्ज़ाम हुआ था बिहार का, इसी साल आठ मई से पहले था, एक या दे, दो हफ्ते पहले था, उसमें उसको पूछा था, उसको फिर से रिपीट कर दिया इसने, समझ रहे हो ना। ये क्वेश्चन देखते हैं एक सौ सैंतालीस नंबर, गंगा के मैदान को एक डैश के रूप में वर्णित किया जाता है। कुछ लोग बोलते हैं पेडी प्लेन और कुछ लोग पेनी प्लेन बोलते हैं। मुझे भी पेनी प्लेन ही लग रहा है, बी आंसर सटीक लग रहा है, पेनी प्लेन ही होगा। पेडी प्लेन कुछ लोग खाद्यान्न उत्पादन के कारण से बोलते हैं, बहुत ज़्यादा उत्पादन होता है। पेनी प्लेन बोलते हैं। पेनी प्लेन क्यों कहा जाता है इसको? क्योंकि इसको बोला जाता है कि ये जो मैदान है ना, ये संप्राय मैदान है। संप्राय का मतलब क्या होता है? संप्राय का मतलब होता है कि सट, बिल्कुल सपाट सा मैदान है, इस मैदान में कहीं भी कोई पहाड़ पठार आपको नहीं मिलेगा, इसलिए भी इसको पेडी प्लेन, पेनी प्लेन कहा जाता है। बी, इसका आंसर बी होना चाहिए था। डेड सी से जो लोग डेड सी पढ़ के गए होंगे, चर्चा में था इस बार इजराइल इजराइल, तो इसके कारण से इसको क्वेश्चन को पूछ लिया। ये क्वेश्चन ईजी था। भूमि किससे नहीं रहते? लेबनान। लेबनान कहाँ है? तो भूमध्य सागर के तट पर है लेबनान। इसकी राजधानी जो है बेरूत, वहाँ पर ब्लास्ट हुआ था, याद है कब हुआ था? याद है दो हज़ार बीस ईस्वी में हुआ था ब्लास्ट वहाँ पर बेरूत में। उसके बाद से उसको अभी पूछा है इसने रिलेट करके डेड सी को, पिछले से पिछले साल का करंट अफेयर को रिलेट करके पूछा है। कोरियोलिस बल, ये सबको पता होगा। अब अगला क्वेश्चन पे चलते हैं। ये क्वेश्चन देखो एक सौ उनचालीस नंबर। सब लोग बिहार की जलवायु पढ़ के जाते हैं कि हाँ भाई कोपेनहेगन में क्या वर्गीकरण किया है, ए डब्ल्यू किया है या ए डब्ल्यू किया है वगैरह वगैरह, कितने कृषि क्षेत्र हैं, कितने ये नहीं। उसने पूछा इस बार टिपिकल बना के बिहार के किस कृषि जलवायु, अब बिहार की कृषि जलवायु किस तरह से बांटते हैं, इस तरह से बांटते हैं। ये है बिहार, एक दो तीन चार अलग अलग क्षेत्र इसने जो बांटा है। अब पूछा कि इस क्षेत्र में ज़्यादा ज़िले आते हैं, इस क्षेत्र में आते हैं, इस क्षेत्र में आते हैं, इस क्षेत्र में आते हैं।
बताओ इसका आंसर, है ना। आपको जिले क्षेत्र वाइज, जलवायु कृषि के क्षेत्र वाइज याद होना चाहिए था। ये टफ क्वेश्चन था इस बार का, इजी नहीं था। उत्तर पूर्वी है जिसमें नौ जिले के आसपास आते हैं, नौ से दस जिले जो उत्तर पूर्वी वाला भाग है, किशनगंज या कोसी बेल्ट वाला जो राज्य है, जिला है, उसमें बहुत सारे ज़िले आते हैं उस क्षेत्र में। इसका आंसर ए होना चाहिए था। आ, कई सारे लोगों ने इसका गलत किया है, बहुत जगह इसको गलत बताया भी है बहुत सारे टीचरों ने। महाद्वीपीय बहाव तो ये सबको पता होगा। जियोडेसी, ये जियोडेसी विज्ञान शायद एक बार यूपी में पूछा है इन्होंने, यूपी पीसीएस में पूछा है। और ये आयाम की माप होती है, नहीं लोग जनरली पढ़ के जाते हैं जियोडेसी, आयाम की माप होती है। अच्छा क्वेश्चन था ये। मैं मुझे एक क्वेश्चन दिखाना था जो मैं आपको दिखा देता हूँ। ये 132 नंबर, इजी क्वेश्चन नहीं था ये। जो ज्योग्राफी जिनका ऑप्शनल होगा या ज्योग्राफी जो कोर पढ़ते होंगे यूपीएससी के लिए, उनके लिए इजी था ये क्वेश्चन, बाकी इजी क्वेश्चन नहीं था ये। जैसे इसमें एक आंसर काट रहे थे हम, अंडे की टोकरी स्थलाकृति एस्करयुक्त इलाकों से, तीसरा आंसर इसका गलत लग रहा था, तो उसके आधार पर इसका हम आंसर बी निकाल सकते थे कि एक दो चार इसका है, है ना, एक दो चार इसका आंसर था करेक्ट। लेकिन ये क्वेश्चन इजी नहीं था, इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि बीपीएससी की जो आपको पढ़ने की स्ट्रेटजी है, मेरा इतने देर पढ़ाने का मतलब एक ही था कि मैं आपको ये बता सकूँ कि पढ़ने का जो आपका स्ट्रेटजी है या जो तैयारी करने की स्ट्रेटजी है बीपीएससी को लेकर, जो देखने का नज़रिया है कि बीपीएससी ईजी होता है, प्रीवियस ईयर पढ़ के जाओ, रट के जाओ, पास हो जाओगे। अब वैसा कोई भी ख्याली पुलाव मत पकाना, सीधी सी बात। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको करने चाहिए, बिल्कुल करने चाहिए, आप कर भी सकते हो, आपको मिल जाएगा इस चैनल पर, लेकिन सिर्फ उससे आपका सिलेक्शन नहीं होगा। समझ रहे हो ना मेरी बात को? तो एक मैंने वो कोशिश की कि नहीं थोड़ा सा बताया जाए, जो लोग भ्रमित हो रहे हैं कि कई सारे मास्टर बता रहे थे या एक बच्चे बता रहे थे एग्ज़ाम देने के बाद पेपर बहुत ईजी था, बहुत ईजी था। यकीन मानो जो लोग ईजी बोल रहे हैं या तो झूठ बोल रहे हैं, या तो मतलब क्या बोलूँ, सचिव लेवल की तैयार हो गए हैं, कलेक्टर बन जाएंगे वो तो कुछ दिनों बाद। तो इन लोगों की बात पर ध्यान मत देना, अपनी तैयारी को खुद से अपने से आंकना है ना, खुद से बैठ के पेपर लेके रिजल्ट मिला के कि हाँ मेरे अस्सी नंबर आ रहे हैं, मान लो किसी का अस्सी नंबर आ रहा है तो अच्छा बात है भाई, कैंसिल हो गया, आप अस्सी से एक सौ बीस लेके जाओ खुद को तैयारी करके, समझ रहे हो ना, एक सेकंड चांस मिला है। या नंबर नहीं आ रहे हैं ज़्यादा, या नंबर ज़्यादा आ रहे हैं तो एक सौ दस आ रहे हैं तो एक सौ दस अगली बार भी कैसे आए, ये सिक्योर करना पड़ेगा आपको, है ना। जो लोग पढ़ाई छोड़ चुके हैं बीपीएससी के बाद, आठ मई को एग्ज़ाम था, जिन लोगों ने छोड़ दिया है उनको बहुत सारी दिक्कतें आने वाली हैं, क्योंकि सारा कुछ भूल जाता है। एक हफ्ते घर पे रहो तो सब भूल जाते हैं, यहाँ तो एक महीने हो गए, है ना। तो इसलिए तैयारी शुरू कर दो फिर से, अलग तरह से थोड़ा सा तैयारी करना, जिससे इस बार जो गलतियाँ की हैं एग्ज़ाम में, मैं नहीं जानता आपने क्या गलती की, हो सकता है कि मैं गलत हूँ, आप लोगों के सारे सही हों, एक सौ चालीस, एक सौ चालीस सबके आ रहे हों, ऐसा भी तो हो सकता है ना। अगर गलतियाँ की हैं तो आपके पास उसको सुधारने का समय है, ओके।
तो कैसा लगा एक एनालिसिस? मैंने कोशिश की कि एक बताया जाए, सच्चाई बताई जाए। बहुत सारे लोग झूठ बोल रहे हैं चैनल पर आके कि नहीं पेपर इजी था, सारे मेरे टेस्ट सीरीज़ से आए, सारे हमारे सेट से आए, वगैरह वगैरह वगैरह। हकीकत उनको ही पता है, लेकिन वो आपको बेवकूफ़ बनाना चाहते हैं, सीधी सी बात है। तो जो भी आपका एनालिसिस लगा बताइएगा फीडबैक करके, आपके कितने नंबर आ रहे थे या किस स्तर की तैयारी है या क्या हमें शुरू करना चाहिए। और मैं आपको बता दूं कि दृष्टि आईएएस का जो आता है ना, Bpsc का बुक आता है, उसमें हम कल से पढ़ने जा रहे हैं, बुक को शुरू करेंगे। जैसे केबीसी नैनो हमने ख़त्म किया इस चैनल पे, वैसे ही उस बुक को भी ख़त्म करेंगे। तो आप लोग चैनल से जुड़े रहिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.